हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel hashtag creative arti porwal में। दोस्तों मैं हूं आरती और आज हम बात करेंगे यूपी NEET की। जी हां दोस्तों, यूपी NEET 2020 की आपको आज मैं बताऊंगी कि यूपी NEET 2020 की जो Mop-Up Round की काउंसलिंग चल रही है उसमें किस तारीख से किस तारीख तक कितने rank के बच्चों का जो काउंसलिंग होनी है, सीट अलॉटमेंट होना है और किस कॉलेज में कितनी सीटें बची हुई हैं एडमिशन के लिए, Mop-Up Round के लिए। साथ ही बात करेंगे Stray Vacancy राउंड की, कब से कब तक का इसका शेड्यूल है और इसमें कितनी सीटें बची हुई हैं, और इसके साथ ही cut off की भी बात करेंगे। लेकिन इसके पहले अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके आगे जो बेल आइकन का बटन है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि सारी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक और शेयर भी करिएगा। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं यूपी NEET 2020 की। दोस्तों जैसे कि सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि NEET 2020 ये यूपी का जो काउंसलिंग का Mop-Up Round का प्रोसेस था ये 24 दिसंबर तक इसके रजिस्ट्रेशन यानी हो चुके थे कैंडिडेट्स का। इसके बाद मैं आपको बता दूं जो 26 दिसंबर से स्टार्ट हो गया है date of allotment in government medical dental college, और उसके बाद date of allotment in private medical college ये 27 दिसंबर से 28 दिसंबर तक चलेगा। उसके बाद date of allotment in private dental college and admission उनतीस दिसंबर से तीस दिसंबर तक। तो दोस्तों अब जो डेट अलॉटमेंट की प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस यानी एमबीबीएस के लिए ये 27 से 28 दिसंबर है और प्राइवेट डेंटल कॉलेज की 29 से 30 दिसंबर है। इसके बाद डेट स्टार्ट हो जाएगी private providing to private medical college one is to ten ratio, यानी जो Stray Vacancy राउंड होता है जिसमें एक कैंडिडेट से अगर एक सीट खाली है तो उसके लिए हम 10 कैंडिडेट्स को बुलाते हैं, तो वो 29 दिसंबर से स्टार्ट होगा। और last date of admission against one is to ten ratio list ये 31 दिसंबर को जारी कर दी जाएगी। तो दोस्तों ये तो पूरा आपका फर्स्ट Mop-Up Round का शेड्यूल था, लेकिन जो बीडीएस का सेकंड Mop-Up Round का शेड्यूल है, मतलब stray vacancy round to DCI New Delhi letter dated 10 दिसंबर, तो इसके अकॉर्डिंग अगर आपका Stray Vacancy राउंड में जो सीट्स होंगी वो खाली बीडीएस कोर्स के लिए ही हैं, एमबीबीएस के लिए नहीं होंगी। तो डेट ऑफ इसकी जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की है वो 5 जनवरी से स्टार्ट होकर 5 जनवरी 2021 से आ, सुबह 11 बजे से 7 जनवरी तक चलेगी। फिर date of declaration of merit list of registered candidates, जो कैंडिडेट्स पहले से रजिस्टर्ड है उनका डिक्लेरेशन होगा मेरिट का, वो 8 जनवरी को होगा। उसके बाद date of allotment for private dental colleges and admission ये एडमिशन ऑन स्पॉट होगा तुरंत 11 जनवरी को सुबह 11 बजे से। फिर date for one is to ten ratio providing for private dental college ये 12 जनवरी को, और last date of one is to ten ratio for admission 15 जनवरी तक। तो दोस्तों ये जो शेड्यूल है, जैसा कि आपको मैंने पहले अपने वीडियो में बताया है कि 15 जनवरी तक काउंसलिंग जो है प्रोसेस बढ़ा दिया गया है। पहले 31 दिसंबर तक सारे एडमिशन हो जाने थे एमबीबीएस बीडीएस की जितनी भी काउंसलिंग थी, Stray Vacancy मॉपअप, लेकिन अब एनएमसी ने इसको 15 जनवरी तक एक्सटेंड कर दिया है। तो यूपी का जो ये लेटेस्ट मैं आपको काउंसलिंग का शेड्यूल बता रही हूँ, ये 15 जनवरी तक चलेगा। इसमें Stray Vacancy राउंड का भी हो गया। इसके बाद कुछ इंस्ट्रक्शन दिए हैं कि किस तरह से आपको फी डिपॉजिट करनी है और कौन-कौन से कैंडिडेट एलिजिबल है, मैं आपको बता देती हूँ। Only those candidates are eligible for mop-up round who have not been allotted any MBBS seat in first and second round of UP NEET 2020 counseling. दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पहले भी और भी स्टेट्स का बताया है, जहां तक सारे स्टेट्स की जो eligibility criteria mop up round की बिल्कुल एक जैसी है। जो कैंडिडेट पहले सीट पा चुके हैं फर्स्ट और सेकंड राउंड में, वो Mop-Up Round में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं। और या फिर अगर वो उन्होंने पहले से अपने डॉक्यूमेंट्स को वेरिफिकेशन नहीं कराया था, उनको सीट नहीं मिली थी, तो वो Mop-Up Round में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके बाद who have been allotted या not join from any MBBS seat in UP, वो एलिजिबल है, लेकिन जिन्होंने सीट ले ली थी वो बिल्कुल भी एलिजिबल नहीं होंगे, चाहे वो एमबीबीएस कोर्स हो चाहे बीडीएस कोर्स हो। तो दोस्तों ये एलिजिबिलिटी की बात हो गई। इसके बाद आपको बता दूं कि आपको जो बैंक डिमांड ड्राफ्ट है वो तीस हजार रुपए का for government MBBS BDS seats के लिए और दो लाख रुपए का for private medical college and seats के लिए, और फिर एक लाख रुपए का प्राइवेट डेंटल कॉलेज सीट्स के लिए देना होगा। तो दोस्तों ये फीस की बात हो गई। इसके बाद और भी रूल्स इसमें दिए हुए हैं लिस्ट में, ये आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। Candidates who wish to opt the seats in private medical college और dental college can prepare the DD in advance in tuition fee. The minimum tuition fee amount of DD for private MBBS seats is of, uh, दस लाख रुपए, uh, पचास हजार रुपए, uh, ten point fifty lakh, and for private BDS seats is two lakh rupees in favour of Director General Medical Education and Training UP payable at Lucknow. तो दोस्तों इस तरह से अगर आपको प्राइवेट एमबीबीएस सीट्स चाहिए प्राइवेट कॉलेज में तो इतनी फीस देनी होगी। तो दोस्तों जो मॉपअप प्रोसेस है ये तब तक चलेगा जब तक सीट्स हैं। अगर सीट्स की अवेलेबिलिटी रहेगी ये घट बढ़ सकती है। और जो, अ, if the seats of private medical dental college या university remains vacant after mop up round, the candidates have to fill their choice only during online registration for the admission on those vacant seats. ठीक है दोस्तों, जो ये Mop-Up Round की जो वैकेंट सीट्स है आपको उन्हीं के लिए खाली चॉइस फिलिंग करनी है, जिनमें वैकेंट सीट्स नहीं है उन्हीं को आप चॉइस फिलिंग में नहीं भर सकते हैं। अब आपको मैं बता देती हूँ कि जो ये अलॉटमेंट होगा ये किस तारीख से किस तारीख तक होगा, rank बता देती हूँ।
दोस्तों, ये Mop-Up Round का जो अलॉटमेंट शेड्यूल है, मैं आपको 27 तारीख से बताती हूँ। 27 तारीख को, यानी आज allotment of MBBS seats of private medical college, ये पहली rank से 2000 rank तक का होगा। इसके बाद 28 तारीख को allotment of MBBS seats of private medical colleges का, ये 2001 से जितने भी बचे होंगे उन कैंडिडेट्स का होगा। उसके बाद आइए 29 दिसंबर को allotment of BDS seats of private dental college. दोस्तों, ये सब प्राइवेट कॉलेजेस के लिए अलॉटमेंट होंगे, ठीक है। अब बीडीएस की बात करते हैं तो 29 को होगा 1 से 2500 तक rank. उसके बाद 30 दिसंबर को बीडीएस सीट्स की जो प्राइवेट डेंटल कॉलेज की होगी, 2501 के बाद जितने बचेंगे उनका 30 को। इसका मतलब है 27-28 को प्राइवेट एमबीबीएस के लिए और 29-30 को प्राइवेट बीडीएस कॉलेज के लिए सीट अलॉटमेंट होगा। इसके बाद जो आपको बता दूं, एक और इन्होंने नोटिस निकाली है, जो प्राइवेट आपके मेडिकल कॉलेज हैं एमबीबीएस के और डेंटल कॉलेज हैं, इनकी वैकेंट सीट्स भी अवेलेबल है। मतलब किस कॉलेज में कितनी सीट्स अवेलेबल हैं, ये पूरा मैं आपको इसका जो वीडियो है नेक्स्ट वीडियो में बना के दूंगी दोस्तों। तो आप इस हिसाब से जितनी सीट्स वैकेंट होंगी उसमें आप चॉइस फिलिंग कर सकते हैं, क्योंकि आपको जिन कॉलेजेस में सीट्स वैकेंट है केवल उन्हीं को चॉइस फिलिंग में भरना है। और दोस्तों Mop-Up Round के बाद जो Stray Vacancy का राउंड होगा उसमें भी केवल बीडीएस के लिए ही आपको आ, मांगा है, लेकिन अगर एमबीबीएस में भी सीट बचेगी तो ज़रूर एमबीबीएस के लिए भी Stray Vacancy राउंड होगा। तो दोस्तों अगले वीडियो में मैं आपको वैकेंट सीट्स के साथ ज़रूर बताऊंगी। इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक और शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.